गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं हूं Vipin Sanodia, NEW DRASHTI ACADEMY SEONI। आज आपके सामने फिर हाजिर। आज हम लोग फिर Current Affairs के बारे में चर्चा करेंगे दोस्तों। वीडियो को लगातार देखते रहिए, समय बर्बाद ना करते हुए हम सीधे क्लास स्टार्ट करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है कि रेलवे ने कोविड नाइन्टीन रोगियों के लिए दिल्ली शहर में पहला आइसोलेशन कोच लगाया है। क्या लगाया है दोस्तों? तो हमारे पर रेलवे ने कोविड नाइन्टीन रोगियों के लिए दिल्ली शहर में पहला आइसोलेशन कोच लगाया है। अब ध्यान देना दोस्तों, यहाँ पर हमारे यहाँ पर टर्म आया है क्या? रेलवे। तो मैं आपको रेलवे के बारे में बता देता हूँ। रेलवे, रेलवे हमारे यहाँ पर पहली रेलवे लाइन कब चलाई गई थी दोस्तों? तो पहली रेलवे हमारे यहाँ पर सोलह अप्रैल अठारह सौ, तो आपको पता होगा कब चलाई गई थी, तो हमारे यहाँ पर तिरपन में चलाई गई थी। कब चलाई गई थी दोस्तों, है ना? तो तिरपन में चलाई गई थी। तो अठारह सौ तिरपन में कहाँ से कहाँ चलाई गई थी? मुंबई से थाने के बीच चलाई गई थी। कितने किलोमीटर चलाई गई थी? तो ये भी आपको पता होना चाहिए, चौंतीस किलोमीटर चलाई गई थी। क्लियर है दोस्तों? तो रेलवे बोर्ड की स्थापना कब हुई थी हमारे पर? उन्नीस सौ पाँच में इसकी स्थापना हुई थी। क्लियर है? अब ध्यान दीजिएगा, तो रेल मंत्री कौन है अभी हमारे वर्तमान में दोस्तों? तो रेल मंत्री कौन है? पीयूष गोयल हैं। कौन है दोस्तों? पीयूष गोयल हैं। और हमारे यहाँ पर जो पहले स्वतंत्र भारत के पहले मंत्री कौन थे, रेल मंत्री? तो जॉन मथाई थे। कौन थे दोस्तों? जॉन मथाई थे। क्लियर है? चलिए, अभी हमारे यहाँ पर आपको पता होगा जॉन, जॉन आपकी स्क्रीन के सामने शो हो रहा है, इसका स्क्रीनशॉट ले लें आप लोग और इससे क्या करें आप लोग, है ना, इसको नोट डाउन कर लें। क्लियर है दोस्तों? चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? अंडमान और Nicobar command in chief Manoj Pande को नियुक्त किया गया है। एक बार और सुनिएगा दोस्तों, अंडमान और Nicobar command in chief Manoj Pande को नियुक्त किया गया है। अब ध्यान दीजिए दोस्तों, यहाँ पर नाम आया है अंडमान और निकोबार का। ये दोनों क्या है दोस्तों? आपको अंडमान और निकोबार क्या है दोस्तों? भारत के एक केंद्र शासित प्रदेश है। क्लियर है? चलिए, और ये कहाँ पर आता है? तो ये बंगाल की खाड़ी में आता है। कहाँ पर आता है दोस्तों? बंगाल की खाड़ी में आता है। लेकिन अंडमान और निकोबार की हमारे यहाँ पर राजधानी पूछ लेता तो क्या है दोस्तों? पोर्ट ब्लेयर है। क्या है दोस्तों? पोर्ट ब्लेयर है। और पेपर में एक वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि अंडमान और निकोबार को कौन सा चैनल अलग करता है? तो हमारे पर कौन करता है दोस्तों? दस डिग्री चैनल अलग करता है। क्लियर है दोस्तों? चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों कि हमारे यहाँ पर वर्तमान में नरेंद्र मोदी जी ने एम एस एम ई, मतलब इसका क्या होता है दोस्तों? तो नरेंद्र मोदी जी ने एम एस एम ई को सशक्त बनाने के लिए चैंपियन पोर्टल का शुभ आरंभ किया है। किसका दोस्तों? चैंपियन पोर्टल का शुभ आरंभ किया है। तो यहाँ पर एक टर्म आया है तो मैं आपको बता देता हूँ, एम एस एम ई ये है क्या, इसका ध्यान सुनिएगा दोस्तों। तो एम एस एम ई का फुल फॉर्म होता है माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेज। क्या होता है दोस्तों? माइक्रो स्मॉल, आपने देखा होगा दोस्तों क्या, मीडियम और इंटरप्राइजेज। क्लियर है दोस्तों। और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 2007 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो न्यू दिल्ली में है। कहाँ है दोस्तों? न्यू दिल्ली में है। चलिए अब ध्यान देना कि हमारे यहाँ पर एम एस एम ई में जो चैंपियनशिप पोर्टल क्यों शुभारंभ किया गया, मैं आपको बताता हूँ। इसमें क्या होगा दोस्तों कि एम एस एम ई की हमारे पर मदद करने के लिए तथा उसमें आई हुई समस्याओं को समाधान करने के लिए ये पोर्टल लॉन्च शुरू किया गया है। क्लियर दोस्तों। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों? तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि केरल राज्य ने के फोन नामक मुफ्त इंटर मुफ्त इंटरनेट सेवा शुरू करने की घोषणा की है। अब ध्यान दें दोस्तों, तो हमारे पर मुफ्त इंटरनेट सेवा किस नाम से? के फोन, एफ ओ एन। ठीक है दोस्तों, तो केरल ने ये शुरू की है। अब ध्यान देना दोस्तों, तो अब हमारे पर केरल का नाम आया तो मैं केरल के बारे में आपको बताता हूँ। केरल की राजधानी क्या है दोस्तों? तिरुवनंतपुरम है। यहाँ के आपको पता होगा गवर्नर कौन है हमारे यहाँ पर? तो गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान है। और यहाँ के सीएम कौन है? पिनरई विजयन है। क्लियर है दोस्तों। और उच्च न्यायाधीश कौन है आपको ये भी पता होना चाहिए, तो एस मणि कुमार है। कौन है दोस्तों? एस मणि कुमार हैं। क्लियर है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? तेलंगाना राज्य स्थापना दिवस कब मनाया गया? दोस्तों तेलंगाना राज्य स्थापना दिवस कब मनाया गया? हमारे यहाँ पर 2 जून को मनाया गया है। अब ध्यान से सुनना दोस्तों, ये 2 जून को मनाया गया तो मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। हमारे यहाँ पर तेलंगाना अभी कौन सा नंबर का राज्य बना था? 29वें नंबर का राज्य बना था, लेकिन अभी वर्तमान में कितने हो गए हैं? 28 हो गए हैं। ठीक है दोस्तों, तो हमारे 29वें नंबर का राज्य कौन सा बना था? तेलंगाना। तो कब बना था? 2 जून 2014 को बना था। क्लियर है दोस्तों। और आपको यही पता होना चाहिए यहाँ की राजधानी क्या है, तो हैदराबाद है। क्या है दोस्तों? हैदराबाद है। और यहाँ के सीएम कौन हैं? तो के चंद्रशेखर राव हैं। और ये पहले सीएम बने थे, जब हमारा राज्य बना था तब हमारे पास क्या हुआ था ये, तो ये पहले सीएम थे। क्लियर है दोस्तों। और यहाँ के गवर्नर कौन है? तमिलसाई सुंदर राजन है। क्लियर है दोस्तों, क्या है? तमिल तमिलसाई सुंदर राजन है। और ये भी आपको पता होना चाहिए कि यहाँ का राज्य की पशु क्या है, तो यहाँ का राज्य की पशु क्या है दोस्तों? हिरन है। क्लियर है। चलिए हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। और एक आपको पता होगा कि तमिल तेलंगाना में क्या हुआ है, एक हमारे पास तेलिया रुमाल को क्या मिला है? जीआई टैग मिला है। जीआई का मतलब होता है जियोग्राफिकल इंडिकेशन। क्लियर है दोस्तों। चलिए हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है? पीएफसी। अब ध्यान देना दोस्तों, पीएफसी के नए सीएमडी किसे किसे बनाया गया है? तो रविंद्र सिंह ढिल्लो को बनाया गया है। किसे बनाया गया दोस्तों? रविंद्र सिंह ढिल्लो को। क्लियर है। चलिए अब यहाँ पर आया है एक टर्म पीएफसी, मैं आपको इसके बारे में बता देता हूँ। पीएफसी का फुल फॉर्म होता है पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन। क्या होता है दोस्तों? पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन। क्लियर है। और यहाँ के आपको पता होगा कि हमारे यहाँ पर इसका हिंदी में क्या बोलते हैं, ऊर्जा वित्त निगम कहते हैं। इसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों? जुलाई 1986 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो न्यू दिल्ली में है। क्लियर है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कोविड नाइन्टीन पर बिहाइंड द मास्क नामक पुस्तक किसने लिखी है दोस्तों? तो हमारे यहाँ पर मोहम्मद अब्दुल मन्नान ने लिखी है। अब ध्यान देना, मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ। कोविड नाइन्टीन पर बिहाइंड द मास्क नामक पुस्तक मोहम्मद अब्दुल किन्ने मन्नान जी ने लिखी है। क्लियर है दोस्तों। चलिए अब हम बता बात करते हैं ये क्यों लिखी है, इसमें क्या लिखा होगा। इसमें दोस्तों कि जो कोविड नाइन्टीन मतलब सी ओ का मतलब होता है क्या, कोरोना, वी आई का मतलब होता है वायरस, डी का मतलब होता है डिसीज। क्लियर है। चलिए, और नाइनटीन मतलब 2019 में ये सबसे ज़्यादा प्रभावित में हुआ था, इसलिए हमारे पर क्या है, इसका नाइनटीन दिया गया है। क्लियर है। चलिए दोस्तों, यह हमारे पर इसमें लिखा है कि कहाँ से ये उत्पन्न हुआ, ये कैसे फैला, ये किन लोगों के द्वारा हमारे पास फैला गया है, इसमें सारी चीज़ लिखी हुई है। तो किनने लिखा है हमारे पर? मोहम्मद अब्दुल मन्नान जी ने इसे लिखा है। क्लियर है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, लाइफ सेविंग तकनीक की समान पहुंच सुनिश्चित करने के लिए सी टैप लॉन्च किया गया है। तो लॉन्च किसने किया है, पेपर में ये पूछता है। तो किसने किया है दोस्तों? डब्ल्यू एच ओ ने किया है। मैं एक बार और रिपीट कर देता हूँ, लाइफ सेविंग तकनीक की समान पहुंच सुनिश्चित करने के लिए सी टैप लॉन्च डब्ल्यू एच ओ ने किया है। क्लियर है दोस्तों। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर क्या है, अभी हमारे यहाँ पर टीके की दवाई के लिए हमें या हमारे पास जो भी दवाइयाँ हैं वो सभी जगह समान रूप से पहुँच सके और हमारे पर दवाइयों का जो दबाव है वो कम हो सके, इसलिए हमारे पास इसको लॉन्च किया है। अब ध्यान देना दोस्तों, ये हमारे पास सी टैप का जो है इसका फुल फॉर्म भी आपको पता होना चाहिए। सी टैप का फुल फॉर्म होता है Covid nineteen technology access pool. क्या होता है दोस्तों? Covid nineteen technology access pool. Clear है दोस्तों। चलिए अब यहाँ एक टर्म आया है डब्ल्यू एच ओ। तो डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई है? तो वर्ल्ड हेल्थ, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? World health organisation. इसकी स्थापना कब हुई है दोस्तों? 7 अप्रैल 1948 को हुई है। इसका हेड क्वार्टर कहाँ पर है? तो इसका हेड क्वार्टर जिनेवा में है और इसके हेड कौन है? टेड्रोस जी हैं। कौन है दोस्तों? टेड्रोस अधानो जी हैं। क्लियर है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों कि डीआरडीओ ने अल्ट्रा स्वच्छ नामक कीटाणुओं आपने देखा होगा कीटाणुओं शोध इकाई तकनीक की शुरुआत की है। अब मैं आपको बताता हूँ, डीआरडीओ ने अल्ट्रा अल्ट्रा स्वच्छ नामक कीटाणु रोधी, आपने देखा होगा यहाँ पर ये इकाई विकसित करने की क्या की है, इन्होंने घोषणा की है। अब हम बात करते हैं डीआरडीओ के बारे में। दोस्तों डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ अंठानवे में हुई थी, तो 1958 में हुई थी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो न्यू दिल्ली में है। और इसके आपको पता होगा कि चेयरमैन कौन है? तो जी सतीश रेड्डी हैं। क्लियर है? चलिए अब यहाँ पर आया था अल्ट्रावायलेट स्वच्छ नामक कीटाणुरोधी। अब ध्यान दीजिएगा दोस्तों, इसमें हमारे पास बीपी जो किट होती हैं, अब क्या हो रहा है कि कोविड नाइन्टीन से कौन संक्रमित है हमें तो पता नहीं है, लेकिन अब क्या होगा कि बीपी किट है वो चेक करेंगे तो उसकी हमारे पर अल्ट्रावायलेट किरण से क्या कर देंगे, उसके जीवाणु को नष्ट कर देंगे। और आपको पता होगा कि हमारे पर डॉक्टर लोग कपड़े वगैरह पहनते हैं तो उनको उतार कर वो क्या करेंगे, उनको उतारेंगे और वो हमारे पर उसमें अल्ट्रावायलेट किरणों गुजारेंगे, उससे क्या होंगे, जीवाणु नष्ट हो जाएंगे। क्लियर है दोस्तों? चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, खेलो इंडिया पाठशाला क्या है दोस्तों? खेलो इंडिया पाठशाला कार्यक्रम का उद्घाटन किसने किया है? खेल मंत्री ने किया है। और खेल मंत्री कौन है दोस्तों हमारे यहाँ पर अभी? तो आपको पता होगा, तो कौन है? किरण रिजिजू हैं। कौन है दोस्तों? किरण रिजिजू हैं। क्लियर है? चलिए अब हम देखते हैं कि आपने देखा होगा कि हमारे पर ऑनलाइन एथलेटिक को ट्रेनिंग दी जाएगी। अब क्या दी जाएगी दोस्तों? ऑनलाइन के माध्यम से हमारे पर एथलेटिक जो हैं उनको ट्रेनिंग दी जाएगी। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलेंगे कल। Thank you.